Hi everyone, welcome to all of you. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि CSIR NET का जो पेपर है हमें कैसे अटेम्प्ट करना है। आपने लास्ट अभी GATE एग्जामिनेशन दी थी, वहां पे पेपर थोड़ा टफ आ गया था, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी थी, फिर भी आपका जो GATE का पेपर था वो ऐसा आ गया कि अब आपको लग रहा है कि मेरी कोई प्रिपरेशन नहीं है। उस वजह से आप थोड़े बहुत डीमोटिवेटेड हो गए थे और लास्ट में भी हो सकता है बहुत दिनों से आपने अच्छे से पढ़ाई भी नहीं की, ठीक है ना। अब देखिए जो हो चुका है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, अब हमारे पास दो दिन बाद जो एग्जामिनेशन उसका ही हम कुछ कर सकते हैं, राइट। तो अभी भी अगर आपको थोड़ी बहुत डीमोटिवेटेड हो गए तो प्लीज अब आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, अदरवाइज क्या होगा, एग्जामिनेशन देने के बाद आपको अफसोस हो जाएगा कि मैंने प्रिपरेशन की होती तो अच्छा होता, पेपर तो बहुत ईजी आया था, है ना। अब देखिए पेपर हो सकता है कि CSIR NET का बहुत ईजी आ जाए, या फिर हो सकता है कि वो मॉडरेट लेवल का हो सके, या फिर हो सकता है कि वो बहुत ही टफ हो जाए, राइट। हमारे पास कुछ है नहीं अभी बोलने को तो एज सच, राइट। तो अभी हमें ऐसे ही चल के चलना है कि पेपर बहुत ईजी आने वाला है, ठीक है। तो ईजी आएगा तो हम क्या करेंगे, अपनी जो भी प्रिपरेशन हमने ऑलरेडी ऑलरेडी कर ली है वही कर देना है, उसके बाद कुछ और नहीं करना, राइट। अभी देखिए हो सकता है कि आपने बहुत अच्छे से सिलेबस कंप्लीट कर दिया हो और डीमोटिवेशन की वजह से वो रिवाइज नहीं कर रहे हैं, राइट। तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है, आपने जो भी कुछ पढ़ा है उसको रिवाइज कर देना है, राइट। अब देखिए रिवीजन के लिए मैंने ऑलरेडी स्ट्रेटेजी बताई थी, I hope कि आपने वो देखी होगी, उसका लिंक अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, राइट। उसको आप देख लीजिएगा कि आपको रिवीजन कैसे करना है, राइट। अब देखिए जो चीज करनी है वो तो मैंने बता दिया कि आपको अपनी जो शॉर्ट नोट्स है उसी को रिवाइज करते करते जाना है। अब देखिए आपकी जो भी लॉन्ग नोट्स है उसको मे भी हो सकता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप उसको पढ़ पाओ, राइट। अब आपको लगेगा कि वो मुझे याद नहीं आएगा तो मैं क्या करूंगा। देखिए हमारा जो दिमाग है वो बहुत सारी चीजों को याद रखता है, बट आप एट अ टाइम उसको सोचने लगेंगे कि मुझे ये याद आना चाहिए तो वो नहीं आएगा, राइट। तो वो एग्जाम में जब भी आप बैठोगे तो वो अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको याद आ जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है, सिर्फ अपनी शॉर्ट नोट्स रिवाइज करनी है, राइट। अब देखिए दूसरी चीज की पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है। देखिए फॉर एग्जांपल मानिए कि मैं अभी एग्जामिनेशन में बैठा हूं, पेपर देने बैठा हूं, ठीक है। अभी देखो आपको पता होगा, आपने अगर ऑलरेडी कुछ एग्जामिनेशन दी है ऑनलाइन वाली, तो आपको पता होगा कि जैसे आप एग्जाम में बैठेंगे तो आपकी जो हार्ट बीट है वो तो तेज हो जाएगी, आपको थोड़ा बहुत पसीना भी आने लगेगा, राइट। तो ऐसा सब कुछ आपने फील किया होगा, क्यों हो रहा है ऐसी चीजें, सबसे पहले वहीं, वहीं से ही समझते हैं। देखिए जैसे एग्जामिनेशन में हम बैठे हैं तुरंत ही हमें हार्ट बीट बढ़ रही है, उसका मतलब यह है कि आपकी एंजाइटी बढ़ रही है, स्ट्रेस बढ़ रहा है। इसका मतलब यह है कि आप डर रहे हैं कि पेपर कैसा आएगा, पेपर हार्ड आएगा, टफ आएगा, मे भी हो सकता है इजी आएगा, मॉडरेट आएगा, मुझे कुछ याद आएगा कि नहीं आएगा। वो सारी चीजों की सोचने की वजह से आपकी जो हार्ट बीट है वो बढ़ रही है और उस वजह से आपकी जो मेमोरी पावर है, जो याद करने की जो आप बोल सकते हैं ताकत है, वो आप थोड़ी बहुत कम हो जा रही है वहां पे, राइट। और उस वजह से क्या हो रहा है, छोटी छोटी गलतियां हो रही है, राइट। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई CSIR NET का या फिर GATE का कोई पेपर दिया होगा तो जनरली आपने देखा होगा कि एग्जामिनेशन क्वालिफाई एग्जाम खत्म होने के बाद जब आप घर पे आओगे तब आपको याद आएगा, यार मैंने तो ये गलती कर दी, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मैंने ये गलती कर दी, मुझे ये नहीं करना चाहिए। छोटी छोटी गलतियों की वजह से वहां पे आपके मार्क्स कट जाते हैं। तो देखिए ये छोटी छोटी गलतियां न होने मतलब हो ना, इसके लिए हमें क्या करना है। फॉर एग्जाम्पल मानिए अभी मैं पेपर देने बैठा हूं तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पेपर वन से स्टार्ट करना है, ठीक है। अब मैं पेपर वन से क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि आपने उसके लिए कुछ पढ़ा ही नहीं है। जब पढ़े पढ़ा ही नहीं है तो उसमें आपको इतना ज्यादा स्ट्रेस भी नहीं आएगा।
अब देखिए एग्जाम में मान लीजिए आप डायरेक्टली पार्ट सी में चले जाओगे, जनरली आपको लोग क्या बोलेंगे कि पहले पार्ट सी से स्टार्ट करो, उसको अच्छे से टाइम दो, फिर उसके बाद पार्ट बी और उसके बाद पार्ट ए कर दो, ठीक है। बट मैं मैं उससे थोड़ा अलग सोचता हूँ, कैसे? तो देखिए पार्ट ए ने आपने स्टार्ट किया, राइट। अभी पार्ट ए में क्या है, जनरल मतलब रीजनिंग है, लॉजिकल क्वेश्चंस है, राइट। तो उसके लिए आपने थोड़ा बहुत नहीं पढ़ा होगा, फिर भी वहां पे आपके पांच ही क्वेश्चन तो हो जाएंगे, राइट। अब मान लेते हैं पेपर वन में से आपको सिर्फ पांच ही क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब पांच दो दस, दस मार्क्स वहां से आ रहे हैं, ठीक है। अभी भी आपको दस क्वेश्चन और ऐसे हैं जो आपको अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे लास्ट पॉइंट लिखा है how to get bonus marks, right. अब देखिए आपको दस क्वेश्चन आ रहे हैं, मे बी हो सकता है कि ये आ, उल्टा भी हो जाए आपके लिए, या हो सकता है वहां पे बेनिफिशियल भी हो। मान लीजिए आपके दस क्वेश्चन है, उसमें सिर्फ सेम ऑप्शन टिक लीजिए, फॉर एग्जाम्पल मानिए बी कर लीजिए या फिर सी कर लीजिए, राइट। तो पहले पांच क्वेश्चन वो तो आपको आ रहे हैं, that mean आपके दस मार्क्स वहां से क्लियर है। अब जो बाकी के दस क्वेश्चन है उसमें मान लीजिए सारे के सारे आप बी कर लेते हैं, उसमें से मान लेते हैं कि फोर बीज है, ठीक है, चार क्वेश्चन ऐसे मान लेते, तीन ही क्वेश्चन मान लेते हैं यहाँ पे, मान लेते हैं यहाँ पे हमारे पास, जस्ट वेट, मान लेते हैं हमारे पास तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पे बी ऑप्शन आ रहा है, मतलब वहां से दस में से आपके तीन क्वेश्चन तो करेक्ट हो गए, तो दस में से तीन क्वेश्चन करेक्ट हो गए, मतलब क्या होगा three into two is equal to six. अब आपके सेवन क्वेश्चन ऐसे हैं वो गलत है, तो सेवन क्वेश्चन गलत है तो seven into point five is equal to कितने हो गए, तो यहाँ पे आपके थ्री पॉइंट फाइव मार्क्स वहां से कट हो जाएंगे। फिर भी यहाँ पे आपको टू पॉइंट फाइव मार्क्स का तो यहाँ पे आपको बेनिफिट रहेगा, ठीक है ना। तो इस वजह से आपके ये बोनस मार्क्स हो सकते हैं। और आपको पता है कि कभी-कभी क्या होता है, जेआरएफ एक दो मार्क्स से हम रह जाते हैं तो फिर हमें बहुत अफसोस हो जाता है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको ये बोल नहीं रहा हूं, बट मैंने ऐसे बहुत मतलब कुछ कुछ एग्जामिनेशन में मैंने ये ट्रिक्स फॉलो की है तो मुझे वहां से रिजल्ट मिला है। तो अब आप देख लीजिए आपको क्या करना है। अब देखिए अगर आपको इस पे ट्रस्ट नहीं है तो आपको क्या करना है, CSIR NET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन निकालो और वहां से आपके जी जो पार्ट ए है उसमें से जो फर्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन है उसमें से बी कितने हैं वो निकाल लो, फिर उसके हिसाब से अगर आपको रिस्क लेना है तब ले सकते हैं। अब बताओ रिस्क कब लेना है, जब आपको लग रहा है कि मैं क्वालिफाई नहीं होने वाला हूं तब ये रिस्क लेना है। अगर आपने बहुत अच्छे से पेपर अटेम्प्ट किया है तो ऐसे रिस्क लेने की कोई जरूरत नहीं है, है ना। तो ऐसे करना है, राइट। अब उसके बाद पेपर वन जैसे आपने स्टार्ट किया अच्छे से हो गया। अब आप क्या होगा, अब एग्जामिनेशन में आपका जो जो डर था, जो स्ट्रेस था, जो आपकी हार्ट बीट जो इनिशियली बहुत तेज थी, अब वो थोड़ी नॉर्मल हो जाएगी और इस वजह से आप थोड़े स्ट्रेस फ्री हो जाओगे। अब जाके आप पार्ट सी स्टार्ट कीजिए, ठीक है। अब पार्ट सी में आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, तो पार्ट सी में सबसे पहले आपको इनऑर्गेनिक chemistry से स्टार्ट करना है। फॉर एग्जांपल मानिए कि आपका 61 नंबर का क्वेश्चन इनऑर्गेनिक का है, तो वहां से आपको 61 नंबर का क्वेश्चन इनऑर्गेनिक स्टार्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद मान लीजिए 62 नंबर का क्वेश्चन फिजिकल है। अब फिजिकल का क्वेश्चन अगर दिखता है तो उसको देखना ही नहीं है, उसको जैसे देखेंगे तुरंत उसको स्किप कर लो। सेकंड ऑर्गेनिक उसको स्किप कर लो, पढ़ना नहीं है कोई भी क्वेश्चन। ऐसे करते करते आपको सारे जितने भी इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन है वही वो सारे के सारे अटेम्प्ट कर देने हैं, ठीक है। अब ऐसे भी क्वेश्चन होंगे इनऑर्गेनिक जो आपको याद नहीं आ रहे होंगे, बट आपको लग रहा है कि ऐसे क्वेश्चन आपके हो सकते हैं, तो उसको आप मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं ऐसा मान के चलता हूं कि आउट ऑफ मान लेते हैं हम आउट ऑफ़ ट्वेंटी में से आपके कितने, मान लेते हैं आउट ऑफ़ ट्वेंटी में से आपके टेन क्वेश्चंस इनऑर्गेनिक के हो रहे हैं, ठीक है? टेन क्वेश्चन इनऑर्गेनिक के हो रहे हैं, राइट। अब आपको कितने क्वेश्चन निकालने हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन। अब नेक्स्ट राउंड आप कहां पे लगाएंगे, फिजिकल chemistry का। तो आप स्टार्ट करेंगे फिर से पार्ट सी, वहां से फिजिकल chemistry के क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे आप, और उसके बाद पूरा फिजिकल chemistry खत्म होने के बाद उसके बाद आप ऑर्गेनिक में जाओगे, ठीक है। अब आपको इनऑर्गेनिक chemistry आपने इतना इतना अच्छा पढ़ाया था, आप टेन क्वेश्चन तो वहां से निकाल ही लोगे, उतने भी टफ क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। दस क्वेश्चन तो वहां से निकाल दोगे, मतलब फिफ्टी परसेंट तो इजी क्वेश्चन हो गए, इजी टू मॉडरेट लेवल के होंगे। और CSIR NET JRF qualify करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ इजी टू मॉडरेट क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना है। अगर टफ क्वेश्चन है तो उसको छोड़ दो, क्योंकि वो आपको नहीं आ रहा है, वो किसी को नहीं आने वाला, ठीक है ना। तो वहां से आपके टेन क्वेश्चन इनऑर्गेनिक में से निकाल लो, at least ten to twelve question में बोलूंगा, ठीक है। अगर ट्वेल्व क्वेश्चन निकलता है तो वेल एंड गुड, अगर टेन नहीं तो एटलीस्ट टेन क्वेश्चन तो इनऑर्गेनिक से निकलने ही चाहिए, राइट। दूसरी चीज, अब उसके बाद क्या करना है, आपके फिजिकल chemistry अटेम्प्ट किया, उसमें से आपको एटलीस्ट टेन क्वेश्चन वहीं से भी निकाल देने हैं, वहीं से भी आपको टेन क्वेश्चन तो निकालने ही निकालने हैं, राइट। अब देखो टेन प्लस टेन कितने हो गए, ट्वेंटी, राइट। अब उसके बाद आपको ऑर्गेनिक का थर्ड राउंड लेना है और उसके बाद ऑर्गेनिक के क्वेश्चन करने हैं। अब देखो मैं आपको एक आ, मतलब एक एडवाइस दूंगा कि ऑर्गेनिक में जितने कम हो सके उतने क्वेश्चन करना, ज्यादा क्वेश्चन मत करना। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए आपने क्लेडन पढ़ी या फिर आपने को, जो कोचिंग लिया है वहीं से कोई क्वेश्चन आ गया कॉपी पेस्ट, तो ऐसे क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर लो। बट ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ डाउट है, बी और डी में ऑप्शन में डाउट है, बी और सी में डाउट है, ऐसे क्वेश्चन को अगर हो सके तो मत करना, ठीक है। तो वहीं से आपको मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं, वहां से आपको ऑर्गेनिक के सिर्फ और सिर्फ तीन क्वेश्चन, ज्यादा नहीं, सिर्फ तीन क्वेश्चन वहां से आपको निकालने हैं ऑर्गेनिक के, राइट। हो सकता है उसमें से आपके पेरिसाइक्लिक का एक क्वेश्चन बहुत इजी आ जाएगा, स्पेक्ट्रोस्कोपी का हो सकता है एक इजी क्वेश्चन हो जाए, ठीक है। हो सकता है कि स्टीरियोकेमिस्ट्री का एक इजी क्वेश्चन हो जाए, बहुत बार स्टीरियोकेमिस्ट्री के भी इजी क्वेश्चन फोर मार्क्स में आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे करके एटलीस्ट तीन क्वेश्चन तो ऑर्गेनिक के निकालना है। तो टोटल आपके कितने क्वेश्चन हो गए, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन हो गए out of twenty five, that is more than enough, ठीक है। उसके बाद फिर ज्यादा रिस्क लेने की जरूरत नहीं, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन हो रहे हैं तो that mean अच्छा जा रहा है, राइट। अब देखो ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन निकल गए आपके पार्ट सी से निकल गए। अब उसके बाद आपको पार्ट बी में जाना है। पार्ट बी में आप कुछ भी करोगे ट्वेंटी क्वेश्चन ही वहीं से होंगे आपकी, ट्वेंटी से ज्यादा नहीं हो गए। That mean आपके कितने हो गए मार्क्स, ट्वेंटी से ज्यादा मतलब फोर्टी क्वेश्चन, फोर्टी मार्क्स हो गए आपके पार्ट बी से। अब देखो पार्ट ए में आपने कितने निकाले, टेन, टेन मार्क्स तो आपके जेन्युइन थे, ठीक है। पार्ट सी से आपने निकाले ट्वेंटी थ्री इंटू फोर मतलब कितने हो जाएंगे, नाइनटी, नाइनटी टू हो जाएंगे, ninety two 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 four, okay ninety two हो जाएंगे वहां से, ठीक है। फिर उसके बाद आपके पार्ट बी से फोर्टी क्वेश्चन, फोर्टी मार्क्स निकलेंगे, मतलब टोटल कितने हो गए नाइनटी, वन थर्टी टू और one forty two, one forty two marks का आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए बोनस कहां से निकलेगा, तो देखो बोनस में मैंने क्या बताया कि जो पार्ट ए है उसमें से आप अगर सारे में जितने पांच क्वेश्चन आपको आ रहे हैं उसमें से दस क्वेश्चन में आपने बी लगा दिया, मान सकते हैं इसमें दो तीन क्वेश्चन या फिर फोर क्वेश्चन ऐसे बी हो गए, तो वहीं से आपको कुछ बेनिफिट मिल सकता है। पार्ट बी में भी आपको बेनिफिट मिल सकता है। कैसे, मान लीजिए आपके फिफ्टीन क्वेश्चन है, फोर्टी थर्टी फाइव क्वेश्चन हमें करना है, ठीक है? थर्टी फाइव क्वेश्चन करने हैं तो उसमें से आपको ट्वेंटी क्वेश्चन तो अच्छे से आ रहे हैं राइट अब बाकी के फिफ्टीन है, उसमें भी आप सारे फिफ्टीन में बी कर लो, ठीक है? अब ऐसा तो नहीं होगा कि सारे फिफ्टीन में सारे के सारे डी हो या ए हो या सी हो, कुछ तो भी होंगे ना। मान लेते हैं वहीं से, अब आप कोई भी एग्जामिनेशन आप निकला, निकालोगे, वहाँ से आपको बी और सी ऑप्शन का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, वहाँ से हो सकता है आपकी थर्टी थर्टी परसेंट या फिर ट्वेंटी एट थर्टी परसेंट के अराउंड वहाँ से मिलेगा उसका कॉन्ट्रीब्यूशन राइट अब मान लेते हैं यहीं से आपके फोर क्वेश्चन ऐसे हैं जो बी ऑप्शन आ रहे हैं तो फोर इंटू टू कितने हो गए? एट मार्क्स हो गए। अब बाकी के कितने? इलेवन क्वेश्चन ऐसे हैं कि जो गलत है आपकी, ठीक है? अब इलेवन इंटू पॉइंट फाइव कितने हो गए भाई? फाइव पॉइंट फाइव हो गए। अब एट माइनस फाइव पॉइंट फाइव तो कितने हो गए भाई? तो टू पॉइंट फाइव हो गए। तो यही, यहाँ से भी आपके टू पॉइंट फाइव मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है? ऑप्शन पेपर वन है, वहाँ से भी आपके टू पॉइंट फाइव मार्क्स आ रहे हैं। दैट मीन यहाँ से फाइव मार्क्स का आपको बोनस मिल रहा है, ये आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है? बट देखो एक मैं आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, अगर आपको लग रहा है कि आपका जो पेपर है वो आप बॉर्डर लाइन पे आ सकते हैं, मे भी हो सकता है आपके 90 मार्क्स के अराउंड आ रहे हैं, अब आपको लग रहा है कि मैं बॉर्डर लाइन पे हूँ, तब ये करना है। अगर आपको लग रहा है कि मेरे 140 मार्क्स तो आने ही वाले हैं, तो फिर ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। हो सकता है उल्टा भी हो सकता है, बट अगर आपको इसमें ट्रस्ट नहीं है तो वहाँ कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन निकालो, वहीं से बी ऑप्शन निकालो कितने आ रहे हैं, आपको अपने आप पता चल जाएगा कि बोनस मार्क्स कैसे लेना है, ठीक है? ये दो चीजें। प्रेशर कैसे हैंडल करना है मैंने ऑलरेडी बता दिया है आपको। सिंपली यहाँ पे पेपर वन से स्टार्ट करना है, वहाँ से आपका प्रेशर थोड़ा डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, कम हो जाएगा, एंजाइटी भी कम हो जाएगी, आपकी जो हार्ट बीट है वो भी कम हो जाएगी। फिर उसके बाद chemistry करोगे तो ये जो छोटी छोटी गलतियाँ होती है वो नहीं होगी, और उस वजह से आपके जो छोटी छोटी गलतियों की वजह से जो मार्क्स माइनस होने वाले हैं वो नहीं होगी, ठीक है? तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अगेन मैं बोल रहा हूं, अगर आपको ये रिस्क लेना है तो अगर आप बॉर्डर लाइन पे या फिर बिलो बॉर्डर लाइन पे तभी ये रिस्क लेना। अगर आपको लग रहा है कि आप क्वालिफाई करने वाले हो तो रिस्क लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है? तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें and thank you for the watching.